हेलो फ्रेंड्स, kanchan ki kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे अष्टमी नवमी पर ख़ास बनने वाले प्रसाद, जिसमें हम बनाएंगे काले चने और suji ka halwa. मैं बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आपको बनाना बताऊंगी, जिससे कि आप भी बिल्कुल परफेक्ट हलवा और परफेक्ट काला चना बनाकर तैयार कर सकें। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है और अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे तो बहुत जल्दी भी बन जाएगा। मैं दोनों प्रसाद को एक साथ ही बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैं काले चने बनाना शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर हमने चने को रात भर भिगा कर लिया, ये बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं। तो इस तरह से आप चने को भिगा लीजिए। आप चाहो तो इस चने को ऐसे ही बना सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको कुकर में बनाना पड़ेगा। मैं पहले इसे उबाल लूँगी तो उसके बाद इसे बनाती हूँ। आप दोनों तरीके से बना सकते हो। तो यहाँ पर हमने चने को उबाल लिया है। इसमें हमने थोड़ा सा नमक और एक छोटा चम्मच देसी घी और एक गिलास पानी डालकर मीडियम फ्लेम पर दो सीटी लगा लिया है। तो चना अच्छे से उबल गया है। इसको हम साइड में कर देते हैं। इसके बाद हम इसके लिए मसाला तैयार करते हैं। तो यहाँ पर आप एक खाली कटोरी ले लीजिए। इसमें दो चम्मच धनिए का पाउडर, धनिया का पाउडर इसमें थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और एक चम्मच भरकर अमचूर पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर और यहाँ पर हमने काला नमक लिया है आधा चम्मच और बहुत थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसे स्किप कर सकते हो। थोड़ा सा पानी डालेंगे और मसाले का घोल रेडी कर लेंगे इस तरह से चम्मच से मिक्स करते हुए। और अगर आप जल्दी बनाना चाहते हैं दोनों ही प्रसाद को, तो आप मेरे तरीके से बनाओगे तो बहुत ही जल्दी बनेगा। मुश्किल से 10 से 15 मिनट में ये प्रसाद बनकर तैयार हो जाएगा दोनों ही। तो यहाँ पर मसाला रेडी हो गया है। अब हम कढ़ाई को गैस पर चढ़ाएंगे। जैसे कढ़ाई गर्म हो जाएगी दो चम्मच इसमें हम तेल डालेंगे। चने में ज़्यादा तेल नहीं लगता है। तेल के गर्म होते एक छोटा चम्मच जीरा और बारीक कटी हुई अदरक डाल देंगे। अदरक को हल्का सा फ्राई करेंगे। फिर इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे। हमने लाल मिर्च भी डाला है तो हरी मिर्च कम ही डालिएगा। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हल्का सा फ्राई होने देंगे। इसके बाद इसमें हम तैयार किया हुआ मसाला डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले को। अब इसमें हम नमक डालेंगे। तो यहाँ पर नमक को ध्यान से डालना है, क्योंकि हमने काला नमक डाला है और चना उबालते समय भी उसमें थोड़ा सा नमक डाला था, तो नमक ध्यान से डालना है। अच्छे से मिक्स करेंगे, इसे ढक देंगे एक मिनट के लिए। एक मिनट बाद ढक्कन हटाएंगे और इसे फिर से अच्छी तरह मिक्स करेंगे। बिल्कुल तेल छोड़ने तक मसाले को भून लेना है। तो यहाँ पर मसाला जो है अच्छे से भुन गया है। ये देखिए बिल्कुल तेल छोड़ने लगा है।
अब इसमें हम उबले हुए चने डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने आधा गिलास पानी डाला था, उसमें घी भी डाला था, तो इसलिए मैंने पानी भी इसका डाल दिया है। तो अब इसमें अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसके बाद इसे ढक देना है और ढक कर गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और इसे पकने देंगे। बीच बीच में चलाते रहेंगे। और दूसरी साइड हम हलवा बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कटोरी भर करके सूजी लिया है। आप किसी भी कप या कटोरी से नाप कर ही सूजी लीजिएगा, क्योंकि इसी कटोरी से हम घी भी नाप कर लेंगे और इसी कटोरी से चीनी और पानी भी आपको नाप कर ही लेना है, बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। गैस का फ्लेम ऑन करके हमने इस पर कढ़ाई चढ़ा दिया और उसी कटोरी से नाप करके हमने घी लिया। थ्री फोर्थ कटोरी घी है यहाँ पर, यानी कि एक कटोरी से थोड़ा सा कम घी लिया है। थोड़ा सा घी हमने बचा लिया है, बाकी का घी हमने कढ़ाई में डाल दिया। घी के मेल्ट होते ही हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे। ड्राई फ्रूट को अगर आप हल्का सा फ्राई करके डालते हो तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहो तो बिना फ्राई किए भी इसे ऐड कर सकते हो। हल्का सा इसे हम लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे, फिर किशमिश डालेंगे। किशमिश को हम कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे, नहीं तो किशमिश फूल जाती है तो फिर खाने में अच्छी नहीं लगती। तो ड्राई फ्रूट को हमने फ्राई कर लिया। इसके बाद इसमें हम सूजी डालेंगे, जो हमने नाप करके रखा था एक ही कटोरी, वही सूजी इसमें डालना है और इसे स्लो फ्लेम पर भूनना है। गैस का फ्लेम हाई बिल्कुल नहीं रखना है, ना ही मीडियम करना है, लो से थोड़ा सा तेज़ कर देना है और इसे ऐसे लगातार चलाते हुए भूनते जाना है। आप देख सकते हैं सूजी का कलर चेंज हो गया है। अब इसे हम हल्का सा सुनहरा कलर आने तक भूनना है। ये देखिए इस तरह से, तो इसमें हल्का सुनहरा कलर आ गया है। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे, तो इसी कटोरी से नाप कर पानी डालना है। मैंने इसमें घी लिया था तो घी को हमने दूसरे बर्तन में रख दिया है। अब मैं नाप कर इसमें तीन कटोरी और आधी कटोरी पानी इसमें डाल रही हूँ। आप एक कटोरी सूजी के लिए तीन से चार कटोरी पानी डाल देंगे तो बिल्कुल परफेक्ट हलवा बनेगा। तो तीन कटोरी और आधी कटोरी हमने इसमें पानी डाला है। अब गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। तो जैसे उबाल आ जाएगा फिर से इसका फ्लेम जो है स्लो कर देंगे। तो इसमें उबाल आना शुरू हो गया है। जैसे ही उबाल आता है तो सूजी जो है कि फूलने लगती है और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से थिक होने लगती है। तो एक कटोरी हमने चीनी लिया है, उसी कटोरी से नाप कर चीनी लिया है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो सवा कटोरी चीनी ऐड करिएगा। अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद येलो फूड कलर इसमें डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो कलर डालो, नहीं तो आप कलर को स्किप कर सकते हो। अच्छे से मिला देंगे और दो मिनट पकाएंगे। इसके बाद इसमें हम ड्राई फ्रूट डालेंगे जो हमने भून करके रखा था और जो हमने घी बचा कर रखा है उसको डाल देंगे। एक चम्मच घी हमने अभी भी बचा कर ही रखा है। अच्छे से मिक्स करेंगे।
मिक्स करने के बाद हम इसे ढक देंगे और ढक करके हम इसे बिल्कुल स्लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। इससे क्या होगा, सूजी बहुत ही अच्छे से फूल जाती है। तो यहाँ पर हमने तीन मिनट इसे छोड़ दिया था बिल्कुल स्लो फ्लेम पर और आप देख सकते हैं सूजी कितने अच्छे से फूली है। और अब यहाँ पर हम जो बचा हुआ एक चम्मच घी है उसे भी डाल देंगे। हलवा यहाँ पर बिल्कुल रेडी हो जाए तभी आपको ये घी को डालना है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट और खुशबू आता है हलवे में। गैस का फ्लेम हमने ऑफ कर दिया। अब आप देख सकते हैं हलवे को कितना स्वादिष्ट बना है। आप चाहो तो यहाँ पर इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हो। अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। और हमने चने को भी बीच बीच में चला दिया था तो चना भी बहुत ही अच्छे से पक गया है। अब मैं चने को भी चेक करती हूँ। ये देखिए बीच बीच में चलाते हुए चने को हमने पका लिया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डालकर मिक्स करना है। आप चाहो तो अदरक के लच्छे भी इसमें ऐड कर सकते हो। अब इसे सर्व कर लेंगे और हलवे और चने को मैं सर्व करके आपको दिखाती हूँ कितना स्वादिष्ट बना हुआ है। बहुत ही जल्दी बन जाता है। अगर आप इस तरह से बनाओगे तो कम टाइम में दोनों चीज़ें बनकर तैयार हो जाएंगी। तो आप देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट बना है। देखने से आपको पता चल रहा है। तो एक बार आप इस तरह से ज़रूर से ट्राई करिएगा। बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट के साथ हमने आपको बताया है। और वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं इसी तरह से हर रोज़ नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ। तो हर रोज़ नई नई रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और इस तरह से आप काले चने का प्रसाद और हलवे का प्रसाद एक बार ज़रूर से बनाकर ट्राई करिएगा। आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। बहुत ही कम टाइम में बनेगा अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे तो। और अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।